नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए, आज मैं आप सभी लोगों के लिए उत्तराखंड से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज लेकर आया हूँ, जो कि आगामी 16 फरवरी आपका जो forest guard का पेपर है उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। और इस वीडियो को स्टार्टिंग करने से पहले आप सभी लोगों से कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ। जिन लोगों का आगामी वन रक्षक यानी कि forest guard का पेपर 16 फरवरी को है, उन सभी लोगों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगी ये बातें। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, उससे कोई टेंशन मत लीजिए। तो इस, इससे पहले मैं अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये जो हमारी वीडियो है, इसमें जो उत्तराखंड के नए प्रश्न आते हैं इसकी सीरीज चलाई जा रही है, जो कि हर रोज़ सुबह छः बजे हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो जाती है। तो आप हर रोज़ सुबह छः बजे इसको देख सकते हैं यदि आपसे इसमें कुछ फ़ायदा मिल रहा हो तो, ठीक है। और इसमें देखिए एमसीक्यूज रहते हैं, तो आप अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए कि आपका स्कोर कितना रहा, ठीक है। आउट ऑफ इसमें जितने भी प्रश्न हैं उसमें से आपका स्कोर कितना रहा, ताकि मैं अपने और इस टेस्ट सीरीज़ को इम्प्रूव करके आपके लिए और अच्छे और, और नए क्वेश्चंस लेके आ सकूं और जो आपका वन रक्षक का पेपर है उसे और बेहतर बना सके, ठीक है। उससे पहले जो मैं आपसे बातें शेयर करना चाहता हूं उनमें से एक बात यह है कि इससे पहले जो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो डाली थी उत्तराखंड के नए प्रश्नों की, तो उसमें एक भाई ने मुझसे बोला था कि स्ट्रेटजी बता दीजिए आप वन रक्षक की या forest guard की, हमें इस 20-22 दिनों में हमने करना क्या है, हम किस टाइप से पढ़ें। देखिए आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आप लोगों के पास मात्र 20 दिन बच गए अगर माना जाए तो, ठीक है। 20 दिन में देखिए आपके पास लगभग डेढ़ लाख आवेदन यहाँ पे हुए हैं, यानी कि एक लाख पचास हज़ार यहाँ पे आवेदन पहुँचे हैं वन रक्षक के लिए, ठीक है, forest guard के लिए। तो इनमें से आपके दो तीन तरह के लोग होते हैं जिनको इसमें तैयारी करनी होती है। देखिए सबसे पहले वो लोग जिनको, जिन्होंने डीप स्टडी करी है, ठीक है, उसमें से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो काफ़ी टाइम से मेहनत कर रहे होंगे, काफ़ी टाइम से उनको अच्छी नॉलेज होंगी, सबसे पहले वो लोग। दूसरे लोग वो लोग होंगे जिन्होंने हाल ही में तैयारी स्टार्ट करी होगी और वो उनको उतनी डीप नॉलेज नहीं होगी, ठीक है। तो दोनों के लिए स्ट्रेटजी बता देता हूँ मैं आप सभी लोगों को। देखिए जिन लोगों ने पहले काफ़ी पढ़ा हुआ है, ठीक है, यानी कि डीप स्टडी करी है, तो उन सभी लोगों से तो मैं यही कहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट ज़रूर सॉल्व करिए। देखिए प्रैक्टिस सेटों से एक चीज़ ये, इस बात का नॉलेज हो जाता है कि पेपर कैसा आएगा और हमें किस टाइप से पेपर करना है, टाइमिंग क्या रहनी चाहिए, हमें किस टाइप के क्वेश्चंस पढ़ने हैं, ठीक है, सबसे पहली बात यह। और एक वो लोग जिन्होंने हाल ही में अपनी तैयारी को स्टार्ट किया हुआ है और अभी उतना ज़्यादा ये उत्तराखंड में उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं रखते, लेकिन तब भी रखते हैं, तो वे लोग जो अभी हाल ही में जिन्होंने तैयारी स्टार्ट करी है, ठीक है, तो वे लोग एक काम कर सकते हैं, अब ज़्यादा टाइम बचा हुआ नहीं है तो वो लोग वन लाइनर का सहारा ले सकते हैं, ठीक है, मार्केट में काफ़ी वन लाइनर्स हैं। और उसके बाद परीक्षा वाणी, दो चीज़, तो इसमें भी इंपॉर्टेंट टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि नदी तंत्र हो गया आपका, और पर्वत हो गए, उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट वाइज जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मंदिरों के बारे में और राजवंशों के बारे में, कार्तिकेयपुर राजवंश, जितने भी राजवंश हैं, चंद राजवंश और पवार राजवंश, तो सारे भी राजवंश के बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल पढ़ लीजिएगा। बाकी ये अब इतना टाइम नहीं बचा है कि आप उस चीज़ को डिटेल में पढ़ सकें, ठीक है। तो मेरे हिसाब से जिन लोगों ने हाल ही में तैयारी स्टार्ट की है या जिनकी तैयारी उतनी खास नहीं है, ठीक है, तो उन लोगों से मैं यही कहूँगा आप लोगों से कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वन लाइनर को सपोर्ट करें, वन लाइनर पढ़ें या फिर परीक्षावाणी पढ़ें या फिर कोई एम सी क्यूज टाइप्स वाले अगर बुक्स है आपके पास तो उसे सॉल्व करें और कुछ प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आप वीडियो का सहारा ले सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरी यूट्यूब चैनल की वीडियो का सहारा लीजिए, आप किसी भी जो भी आपको अच्छा लगता है यूट्यूब चैनल, आप उस उस यूट्यूब चैनल की का सहारा ले सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इस अगर ये स्ट्रेटजी से आप चलेंगे तो आपका पेपर अच्छे जाने की उम्मीद है, ठीक है। और रही बात आपके हिंदी के पोर्शन की, ठीक है, आप सभी लोगों को बता देता हूँ मैं, हिंदी का पोर्शन है आपका ट्वेंटी नंबर का, ठीक है, बीस नंबर की आपकी हिंदी आएगी, जैसा आयोग ने अपना सिलेबस दिया था। तो हिंदी में आप अच्छी खासी मेहनत कर सकते हैं। हिंदी एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है क्योंकि उसमें एक आपका फिक्स रहता है कि आपका ये आएगा, समास आएगा, संधि आएगा और कवियों के बारे में आएगा, कुछ चीज़ें फिक्स रहती हैं, तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं। लेकिन उत्तराखंड का जो जी के जनरल नॉलेज है ये बहुत बड़ा है, ठीक है ना, आपको पता है इसका सिलेबस काफ़ी बड़ा होता है, तो आप पता चला एटी परसेंट पढ़ के ले गए और आ गया आपका जो बीस परसेंट छोड़ा था उससे आ गया, ठीक है। तो इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता, बस आपसे मैं यही कहूँगा कि आप मेहनत करते रहिए, अपनी मेहनत पर विश्वास जरूर रखिएगा, ठीक है। तो ये तो थी एक छोटा सा मोटिवेशन आप लोगों के लिए और एक स्ट्रेटजी शेयर करनी ज़रूर थी मेरे को, इसके लिए मैं अलग से कोई वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था, तो मैंने इसको भी इसी वीडियो में इंक्लूड कर दिया है। तो अब अपने इस, इस जो आपका आज का क्विज़ है और आज की जो वीडियो है इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, उत्तराखंड राज्य पुष्प ब्रह्म कमल की औसत आयु कितनी होती है, ठीक है। आज तक आपने उत्तराखंड के बारे में ब्रह्म कमल जो आपका हमारा जो राज्य राजकीय जो पुष्प है तो उसके बारे में आपने पढ़ा होगा, तो लेकिन अभी ये नहीं पढ़ा होगा कि उत्तराखंड राज्य का जो ब्रह्म कमल है उसकी औसत आयु कितनी होती है, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन आपका दस वर्ष, दूसरा आपका बीस वर्ष, तीसरा आपका तीस वर्ष, चौथा आपका चालीस वर्ष, ठीक है। तो ये राज्य पुष्प ब्रह्म कमल की बात हो रही है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका बीस वर्ष, ठीक है। जो राज्य पुष्प ब्रह्म कमल है उसकी नॉर्मल औसत जो आयु होती है वो बीस वर्ष आंकी गई है, ठीक है। इसके बारे में कुछ की पॉइंट बता देता हूँ। देखिए जो आपका राज्य पुष्प ब्रह्म कमल है, अगर उसका वैज्ञानिक नाम पूछ लिया जाता है तो उसका वैज्ञानिक नाम होता है सोसूरिया अबवेल्टा, ठीक है। तो आप पेपर और पेन लेके जरूर बैठ सकते हैं, अगर जो भी की पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट लगता है तो आप उसको टिक मार्क करके उसको लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपको ये बता दूं कि हमारे उत्तराखंड राज्य में इसकी जो ब्रह्म कमल की 24 प्रजातियां पाई जाती है और टोटल कुल प्रजातियों की बात करूं तो टोटल जो कुल प्रजातियां होती है होती वो हैं आपकी 210 प्रजातियां, ठीक है। इसको देखिए जो ब्रह्म कमल है उसको स्थानीय भाषा में कौल पद्म भी कहा जाता है, ठीक है। और इसका जो खिलने का समय होता है, ब्रह्म कमल खिलने का जो समय होता है वो जुलाई से लेकर सितंबर तक होता है, ठीक है। जुलाई से लेकर सितंबर तक इसके फूल का खिलने का समय होता है।
तो देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड में मेहरूड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना किस वर्ष करेगी? ठीक है, तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ चौहत्तर, दूसरा ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ पचहत्तर, तीसरा ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ छिहत्तर और चौथा आपका उन्नीस सौ सतहत्तर। ठीक है, तो देखिए आपका जो मेहरूड़ी कस्तूरी मृग विहार है उसकी स्थापना करी गई थी आपकी उन्नीस सौ सतहत्तर में। ठीक है, उन्नीस सौ सतहत्तर में आपकी इसकी स्थापना करी गई थी। अब इस कस्तूरी मृग के बारे में आपका जो मेहरूड़ी कस्तूरी मृग विहार है इसके बारे में कुछ की पॉइंट जान लेते हैं। तो देखिए जो आपका मेहरूड़ी कस्तूरी मृग विहार है इसके बारे में ये कहाँ पे स्थित है सबको कन्फ्यूजन रहता है, तो मैं आप सभी के लोगों को बताना चाहता हूँ जो आपका ये मेहरूड़ी कस्तूरी मृग विहार है ये बागेश्वर और पिथौरागढ़ ये दो डिस्ट्रिक्ट की जो सीमा है वहाँ पे स्थित है। अधिकतर केसेस में इसमें ऑप्शन बागेश्वर देखने को मिल जाता है, जो कि आयोग इसका सही आंसर दे देता है, बागेश्वर में स्थित कह देता है। ठीक है, तो मेहरूड़ी कस्तूरी मृग विहार जो है आपका बागेश्वर में है। ठीक है, और लगभग इसको देखा जाए तो ये कुछ हद तक आपका पिथौरागढ़ सीमा को भी टच करता है। और आप सभी को पता ही होगा जो आपका कस्तूरी मृग है ये हमारा राजकीय पशु है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है आपका मा, मास्कस काइस्टोगारस। ठीक है, और अगर इसकी औसतन आयु की बात करी जाए, जैसे कि अभी हमने ब्रह्म कमल की बात करी थी, और अगर अगर इसकी मैं कस्तूरी मृग की औसतन आयु की बात करी जाए तो इसकी जो औसतन आयु होती है वो लगभग 20 साल तक होती है। और उत्तराखंड में इसकी मात्र चार प्रजातियाँ मिलती हैं। उत्तराखंड में अगर कस्तूरी मृग पूछा जाए तो इसकी चार प्रजातियाँ यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। और इसमें से देखिए जो आपका कस्तूरी मृग है इसमें से कस्तूरी निकलती है और आप सभी को पता ही है जो जो कस्तूरी कस्तूरी होती है वो नर मृग से प्राप्त की जाती है, लगभग तीन तीन साल के अंतराल पे वो लोग निकालते हैं। और इसमें जो जो कस्तूरी निकलती है उसका जो वेट होता है तीस से लेकर पैंतालीस ग्राम तक होता है, ये सभी को पता ही होगा। और ये काफ़ी आपका महत्वपूर्ण होती है, औषधि, महत्वपूर्ण औषधि होती है और काफ़ी ये महँगी होती है और इसको आयात और निर्यात करना करना प्रतिबंध भी लगा हुआ है। ठीक है, तो देखिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये तो थे इसके बारे में कुछ की पॉइंट जो मैंने आप सभी को बताया। तो देखिए जहाँ पे जिस क्वेश्चन पे मुझे लगता है आपको समझाना चाहिए, उसके कुछ की पॉइंट बताना चाहिए, तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगा और पूरा एक्सप्लेनेशन करके आपको इसका आंसर दूंगा। ठीक है, देखिए जो अब अगला क्वेश्चन आ जाता है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष उन्नीस सौ बयासी में किस जनपद में कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण की स्थापना की गई है? ठीक है, देखिए तो सबसे पहला ऑप्शन आपका रुद्रप्रयाग, दूसरा आपका अल्मोड़ा, तीसरा आपका पिथौरागढ़ और चौथा आपका चमोली। ठीक है, तो आपको ये पता करना है कि जो कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण की स्थापना करी है वो किस जिले में करेगी है। तो देखिए वो करेगी आपका चमोली में। चमोली में कांचुला खरके के नाम से यहाँ पे इसकी स्थापना करेगी है। आपने पढ़ा ही होगा कांचुला खर्क कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण संस्थान। ठीक है, तो इसकी स्थापना करेगी थी आपकी उन्नीस सौ बयासी में।
और अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे, उत्तराखंड के राज्य वृक्ष बुरांस की ऊंचाई सामान्यतः कितनी होती है? ठीक है, लगभग किताबों में मीटर्स में दिया रहता है, इसमें फुट्स में दे रखा है। सबसे पहला ऑप्शन है आपका 20 से 25 फुट, दूसरा आपका 30 से 40 फुट, तीसरा है आपका 25 से 35 फुट और चौथा आपका 15 से 20 फुट। ठीक है, तो देखिए जो राज्य पुष्प आपका वृक्ष है, आपका जो बुरांस है, जो राज्य वृक्ष बुरांस है, उसका जो औसतन जो आपकी जो लंबाई होती है वो लगभग छः से आठ मीटर तक होती है, यानी कि 20 से 25 फुट तक उसकी औसतन ऊंचाई होती है। ठीक है, और आपको बताना चाहता हूँ जो आपका ये राज्य वृक्ष है आपका बुरांस, उसका जो वैज्ञानिक नाम होता है वो होता है आपका रोडोडेंड्रॉन आर्बोरियम, इसका वैज्ञानिक नाम होता है। ठीक है, और आपको, आप लोगों को ये चीज़ भी पता ही होगा कि बुरांस वृक्ष को वन अधिनियम 1974 के तहत आपको इसको संरक्षित वृक्ष घोषित किया गया है 1976 के अंतर्गत। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय बनाया गया? ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहला ऑप्शन आपका अठारह सौ बावन, दूसरा आपका अठारह सौ तिरपन, तीसरा आपका अठारह सौ चौवन और चौथा आपका अठारह सौ साठ। ठीक है, तो इसमें आपको बताना है कि आपका जो नैनीताल है वो कुमाऊं का मुख्यालय कब बनाया गया। आपको पता है उत्तराखंड के दो मंडल है, कुमाऊं मंडल, गढ़वाल मंडल। तो देखिए जो कुमाऊं का कुमाऊं मंडल है उसका मुख्यालय नैनीताल, इसको बनाया गया था आपका अठारह सौ चौवन में, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब बात कर लेते हैं देखिए गढ़वाल की। ये तो था आपका कुमाऊं मंडल का मुख्यालय नैनीताल। अब गढ़वाल मंडल का जो मुख्यालय है वो है आपका पौड़ी। ठीक है ना, पौड़ी में आपका गढ़वाल मंडल का मुख्यालय है। और जो इसके इसको बनाया गया मुख्यालय कब बनाया गया ये भी पूछा जा सकता है। तो इसको जो मुख्यालय बनाया गया पौड़ी को, गढ़वाल मंडल का मुख्यालय उन्नीस सौ चौंसठ में इसको उसका मुख्यालय बनाया गया। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए आपका जो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, देहरादून को किस वर्ष गढ़वाल मंडल में शामिल किया गया? ठीक है, तो आपको ये बताना है कि देहरादून को किस वर्ष गढ़वाल मंडल में शामिल किया। पहला ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ चौहत्तर, दूसरा आपका उन्नीस सौ पचहत्तर, तीसरा आपका उन्नीस सौ छिहत्तर, चौथा आपका उन्नीस सौ अठहत्तर। ठीक है, तो आपको इसमें सही आंसर लगाना है। तो देखिए इसका जो देहरादून को गढ़वाल मंडल पे शामिल आपका उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया था। ठीक है, अब बात कर ले तो देखिए जो देहरादून की स्थापना हुई थी वो करेगी थी आपके 1817 में इसकी स्थापना करेगी थी। इसमें यही इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, अगला अगला बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए जो अब आपका अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में उत्तराखंड में कितने प्रतिशत क्षेत्र में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू है? सबसे पहला ऑप्शन आपका इकसठ प्रतिशत, दूसरा आपका उनसत्तर प्रतिशत, तीसरा आपका इक्यावन प्रतिशत, चौथा आपका सतहत्तर प्रतिशत। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका इकसठ प्रतिशत, यानी कि आपका वर्तमान में उत्तराखंड में इकसठ प्रतिशत क्षेत्र राजस्व पुलिस व्यवस्था में लागू है। तो इसका ऑप्शन आपका ए सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है आपका, तो देखिए यहाँ पे इसका अगला क्वेश्चन है आपका, आसन आर्द्र भूमि में प्लास फिश ईगल प्रजाति की पक्षियाँ किस पेड़ पर अपना आशियाना बनाते हैं? सबसे पहला आपका झाल, दूसरा आपका सेमल, तीसरा आपका चिड़ी और चौथा आपका बांज, ठीक है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है ये है आपका सेमल, यानी कि जो ये सेमल का वृक्ष है इस पे आपका ये जो ईगल फिश ईगल प्रजाति के पक्षी है इस पर अपना आशियाना बनाते हैं सेमल वृक्ष पे, ठीक है। तो आपका देखिए जो आपका ये फिश ईगल प्रजाति है इसे IUCN यानी कि देखिए international union for conservation of nature के द्वारा दो इसमें 2019 की रिपोर्ट इन्होंने दी थी IUCN के द्वारा। तो इसमें इनके पूरे विश्व में इनकी संख्या बताई गई थी। तो इसकी इसमें पूरे विश्व में इसकी जो संख्या है वो है आपके दो हज़ार चार सौ निन्यानबे, ठीक है। तो IUCN द्वारा इसकी जनसंख्या बताई गई थी और ये हाल ही की रिपोर्ट है 2019 की, ठीक है। तो 2019 में फिश ईगल प्रजाति की जो टोटल कुल संख्या बताई गई है वो है आपकी दो हज़ार चार सौ निन्यानबे। काफ़ी कम संख्या है इन लोगों की और ये काफ़ी दुर्लभ प्रजातियाँ हैं, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं इसमें, उत्तराखंड में सर्वप्रथम राजनीतिक एकता स्थापित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका चंदवंश, दूसरा आपका कार्तिकेयपुर राजवंश, तीसरा आपका परमार वंश और चौथा आपका इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए इसमें जो आपका उत्तराखंड में सर्वप्रथम राजनीतिक एकता स्थापित करने का जो श्रेय जाता है वो जाता है आपका कार्तिकेयपुर राजवंश को, ठीक है। तो कार्तिकेय जो राजवंश था इसके बारे में कुछ की पॉइंट इसमें भी जान लेते हैं। तो देखिए इसमें जो आपका कार्तिकेयपुर राजवंश था इसकी स्थापना करी गई थी 700 ईस्वी में, ठीक है। और किसने करी थी? बसंत देव ने की थी, ठीक है। बसंत देव ने इसकी स्थापना करी थी कार्तिकेयपुर राजवंश की। इसकी प्रारंभिक राजधानी की बात करें तो देखिए इन्होंने प्रारंभिक राजधानी जो बनाई थी वो बनाई थी आपकी जोशीमठ में, ठीक है, जोशीमठ में बनाई गई थी। और कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कार्तिकेयपुर राजवंश का सबसे प्रतापी जो शासक था वो कौन था, ठीक है। तो देखिए ये भी आपको बता देता हूँ, जो आपका कार्तिकेयपुर राजवंश का जो सबसे प्रतापी आपका शासक था वो था आपका ललित सूर्यदेव, ठीक है। ललित सूर्यदेव इसका कार्तिकेयपुर राजवंश का सबसे प्रतापी शासक था। और इसका एक और की पॉइंट बनता है, इसी के कार्तिकेयपुर राजवंश इसी के काल पे आदिगुरु शंकराचार्य का आगमन भी इन्हीं के काल पे हुआ था, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में लाखुडियार शिला, शिलाश्रय की खोज किस जनपद में की गई? सबसे पहले आपका चंपावत, दूसरा आपका अल्मोड़ा, तीसरा आपका रुद्रप्रयाग, चौथा आपका चमोली, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो आपका लाखुडियार शिला, शिलाश्रय की जो खोज करी गई थी ये करी गई थी आपका अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में करी गई थी। और किसने करी थी? ये करी थी आपकी एमपी जोशी ने, ठीक है ना, एमपी जोशी ने इसकी इसकी खोज करी थी। और ये अगर इससे पहले आपने अगर हाईकोर्ट का पेपर दिया होगा तो उसमें भी पूछा गया था कि जो लाखोडियार है वो किस नदी के तट पर या किस नदी के पास में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर था उसमें तो वो ये था आपका सुयाल नदी, ठीक है। यहाँ पे जो सुयाल नदी है उसके किनारे ये जो लाखोडियार है वो स्थित है। और यहाँ पे क्या मिले थे इनको, मानव के रंगीन चित्र प्राप्त हुए थे इस गुफा में। अगला क्वेश्चन बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, फड़का नौली शिलाश्रय को किस वर्ष खोजा गया था, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ तिरासी, दूसरा ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ चौरासी, तीसरा है आपका उन्नीस सौ पिचासी और चौथा आपका उन्नीस सौ नवासी को, ठीक है। तो इसकी जो स्थापना करी गई थी, फड़का नौली शिलाश्रय के जो वर्ष खोजा गया था, ये खोजा गया था आपका उन्नीस सौ पिचासी में, ठीक है। तो आपको ये चीज़ भी बता देता हूँ आगे, फड़का नौली भी आपका किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, आपका अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में ही ये भी स्थित है, ठीक है। फड़का नौली हो गया, लाखोडियार हो गया, ये दो के दो आपका कहाँ पे है, आपका अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए जो आपका अगला क्वेश्चन है, ग्वारखा उड्डियार किस जनपद में स्थित है, ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन आपका चमोली, दूसरा आपका रुद्रप्रयाग, तीसरा आपका पिथौरागढ़ और चौथा आपका नैनीताल, ठीक है। तो देखिए आपका जो ग्वारखा उड्डियार है ये आपका अलकनंदा के नदी के किनारे में है, ठीक है। तो आपका ये की पॉइंट ये भी बन सकता है। और ये किस जनपद में स्थित है, ये आपका चमोली के डुंगरी गांव के पास में स्थित है। डिस्ट्रिक्ट आपका चमोली आ जाता है और है यहाँ पे डुंगरी गांव है, तो वहाँ पे डुंगरी गांव के पास में ये ग्वारखा उड्डियार स्थित है। और कभी अगर पूछ लिया जाता है कि ग्वारखा उड्डियार किस नदी के किनारे स्थित है, तो आप इसका सही आंसर करके आएंगे अलकनंदा, यानी याद रखिएगा अलकनंदा नदी के किनारे आपका ग्वारखा उड्डियार, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पे प्रसिद्ध चंदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है। सबसे पहला ऑप्शन आपका द्वाराहाट, दूसरा आपका कौसानी, तीसरा आपका काशीपुर, चौथा आपका हरिद्वार, ठीक है। तो देखिए इसका जो प्रसिद्ध चंदेश्वर मंदिर है वो है आपका द्वाराहाट में स्थित है, इसको याद कर लीजिएगा आप। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए केदारखंड एवं मानस खंड किस पुराण के अंश हैं। सबसे पहला आपका विष्णु पुराण, दूसरा आपका शिव पुराण, तीसरा आपका गरुड़ पुराण, चौथा आपका स्कंद पुराण। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका स्कंद पुराण, यानी कि स्कंद पुराण में आपका केदारखंड एवं मानस खंड ये स्कंद पुराण के अंश हैं, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, ये तो थी ये पंद्रह क्वेश्चनों की सीरीज। यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन मैंने आपके साथ शेयर किए और उसी के साथ इन पंद्रह क्वेश्चनों को जितने ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ समझा सकता था या जितने ज़्यादा की पॉइंट आपके इसको मैं बता सकता था, वो सारे की पॉइंट मैंने आप सभी को बताए। उम्मीद यही करता हूँ कि आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ या बहुत ज़्यादा कुछ नया सीखा होगा, और ऐसा तो है नहीं कि कुछ नहीं सीखा होगा, बहुत कुछ सीखा होगा। तो आपसे यही उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हर रोज़ सुबह छः बजे मेरे ये उत्तराखंड के जो नए प्रश्नोत्तरी है आगामी वन रक्षक के एग्जाम के लिए, तो ये अपलोड हो जाती है, उसको आप देखते जरूर रहिएगा। बाकी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा telegram group और Facebook page का लिंक मिल जाएगा। Facebook page का अगर लिंक नहीं मिलता है तो आप अपने Facebook page पे Study with Aim करके सर्च कर सकते हैं। जैसा हमारा इस यूट्यूब चैनल का यहाँ पे आप लोगो देख रहे हैं, तो उसी प्रकार का लोगो इस पे Facebook page पे भी लगा हुआ है, तो उस लोगो की सहायता से आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे फ्री में pdf, हैंड नोट सब कुछ फ्री मिल जाता है, ठीक है।
तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ मैं आप लोगों से अपनी विदा लेता हूँ और इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूँ। Wish you all the best आपको आगामी सभी परीक्षाओं के लिए। धन्यवाद।